कार्तिक की 25वीं फिल्म जापान में, जो आज एक प्रमुख तमिल फिल्म स्टार है। उन्होंने अपने करियर में शानदार स्क्रिप्ट चयन करने का संजीव मंत्र सीखा है। तमिल सिनेमा के प्रिय अभिनेता के रूप में कार्तिकेय ने निरंतर अद्भुत स्क्रिप्ट चयन किए हैं। राजू मुरुगन के निर्देशन में जापान में कीर्ति एक विचित्र चोर की भूमिका में दिखाई देंगे, जो सच्ची किरदारों पर आधारित है। जब एक ऐसा अभिनेता और एक ऐसा निर्देशन मिलते हैं जिन्होंने कुकू, जोकर और मेहंदी सर्कस जैसी शानदार फिल्में बनाई हैं, तो इस फिल्म के आसपास एक बड़ी उत्साहमय हाव-भाव दिखती है। इस फिल्म में अपने किरदार में एक पूर्ण एंटी हीरो को जीवित करने का लक्ष्य रखा है और उन्होंने इसे अद्वितीय भाषा, मॉड्यूलेशन और लुक्स के साथ प्रस्तुत किया। क्या जापान इस उम्मीद से मिलती है? तो चलो आओ जानते हैं। अगर कहानी की बात करें तो जापान मुनि एक प्रसिद्ध चोर है जो वर्तमान में अपने टीम के साथ छुपा हुआ है। इसी समय एक ज्वेलरी स्टोर में एक अपराध होता है जिसमें 200 करोड़ रुपए के योग्य हीरे जवाहर चोरी हो जाते। पुलिस अधिकारी स्थान की जांच करते हैं और उनका निष्कर्ष होता है कि जापान इस अपराधी के पीछे हो सकते हैं। लेकिन यहाँ एक मोड़ आता है। जापान यह दावा करता है कि उन्होंने इस अपराध को नहीं किया है। तो चोरी का असली दोषी कौन था? पुलिस क्यों कोशिश कर रही है कि वह जापान को पकड़े, जिस पर लगभग पचानवे मुकदमे दर्ज हैं? क्या जापान को यह जानने का प्रयास करना चाहिए कि असली दोषी कौन है? निर्देशक राजू मुरुगन को मजबूत सामाजिक टिप्पणी वाली फिल्मों के लिए जाना जाता है। जापान के साथ उन्होंने अपने सुखद क्षेत्र से बाहर निकलकर एक चोर के बारे में और यह कैसे धोखे ने उसके जीवन को बदला, इस पर एक वाणिज्यिक कहानी का प्रयास किया है। इस कहानी की पुरानी और बार-बार हो चुकी है। सब कुछ स्थिति और जापान के उत्कृष्ट चरित्र पर निर्भर करता है। हालांकि राजू मुरुगन की जापान पूरी तरह से विफल और दुखद है। और दुख की बात यह है कि कोई पहले पाँच मिनट में ही इसे अनुमान लगा सकता है। प्रदर्शन फिल्म जापान में और उसके किरदार की कहानी इस फिल्म के सबसे बड़ी ताकत है। उन्होंने अपने अभिनय में एक नए दृष्टिकोण की खोज की है और अपनी कला की सीमाओं को बढ़ाया है। विजय मिल्टन ने एक सराहनीय प्रदर्शन दिया है और उन्होंने जो अभिनेता ने राधा के किरदार को निभाया है वह एक प्रभावशाली प्रदर्शन प्रदान करता है। सुनील और वांगई चंद्रशेखर ने कॉमेडी में अच्छा हास्य राहत प्रदान किया है। anu emmanuel तो केवल आंखों की मिठास है, जबकि बाकी कास्ट ने फिलर के रूप में पहली बार में काम किया है। राजू मुरुगन पहली बार पूरी तरह से वाणिज्यिक फिल्म का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन कुछ बातों में उनका ट्रेडमार्क महसूस हो रहा है। हालांकि जापान उनकी सबसे कम लिखी गई फिल्म हो सकती है। पिछली फिल्म में जो किरदार और भावनाएं थी वे जापान में कमज़ोर हैं।
स्क्रीन प्ले तेज है, लेकिन यह अधिक समय फिलर एपिसोड पर ध्यान देता है। केवल जापान और राधा के पास स्पष्ट पारिभाषिकता, किरदार और कथा है, जबकि बाकी बिना किसी क्रम से आते जाते हैं और चल रहे हैं। इंटरवल सीक्वेंस बहुत प्रभावशाली था, लेकिन दूसरे हाफ के सीन्स तनाव को बनाए रखने की बजाय इसे छोड़ देते हैं। फिल्म में हंसी और स्पूफ है, लेकिन यह बहुत प्रभावी नहीं है। जापान के बढ़ते हुए होने के साथ ही यह पूर्ण मानुति हो जाती है और फिल्म का बाकी हिस्सा बढ़ता हुआ महसूस होता है। कोई अचानक की तत्व नहीं है, क्योंकि कोई आसानी से नतीजा अनुमान लगा सकता है। बिना उचित स्थान पर आए बहुत सारे साधारण ट्विस्ट जापान को एक खोलकर अनुभव देता है। गीतों में कमजोर के बावजूद जीवी प्रकाश ने जापान में एक जोरदार बैकग्राउंड स्कोर प्रस्तुत करने में कामयाबी प्राप्त करते हैं। रैप सॉन्ग खासकर उच्च गुंज स्थितियों को बड़े हिस्से तक उच्च करता है। रवि वर्मन की दृश्य कला कुछ क्षणों में धनी और उल्लेखनीय थी। हालांकि संपादक फिल्मोनी राज ने मेहनत की थी कि वह फिल्म को तेज रखे, लेकिन इसकी गति आधे के बाद और क्लाइमेक्स की ओर हार जाती है। वीएफएक्स गोलार्धन है। फिल्म के बारे में मिश्रित प्रक्रिया यह सुझाव देती है कि जापान देखने का निर्णय व्यक्तिगत रुचियों और अपेक्षाओं को ध्यान में रखते हुए लेना चाहिए। यदि आप लोग karthi के अभिनय को प्रशंसक हैं और राजू मुरुगन के अलग चलने वाली कहानी के दिशा खुले हैं तो आपको फिल्म के कुछ पहलू में रुचि आ सकती है। हालांकि सतर्कता बरतनी चाहिए, क्योंकि मेरे विचार से कहानी के विकास में और कहानी की पूर्वानुमानता में कमियां हैं। जापान देखने का निर्णय आपके रुचियों, नई सिनेमैटिक शैलियों को अवशोषण करने की इच्छा पर निर्भर करता है।